Hello guys, welcome to news update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस देखिए, ये तो बहुत सारे लोग बोल देते हैं कि सिद्धार्थ भी यही चाहता होगा कि शहनाज आगे बढ़े, लेकिन अब किसी ने ये भी बोला है कि सिद्धार्थ की फैमिली भी चाहती है कि शहनाज आगे बढ़े। किस सेलिब्रिटी ने बोला है, क्या बोला है, पूरी बात आपको बताऊंगी। प्लीज़ पूरा वीडियो देखना और किस वे में बोला है ये भी समझना। देखिए, शहनाज आज जहाँ भी हैं वहाँ पहुँचने के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की है, बहुत ज़्यादा। हमने एक चीज़ लगातार सुनी है शहनाज के बारे में उनके को स्टार से कि शहनाज जो है वो बहुत डेडिकेटेड है, लेकिन शहनाज का साथ निभाया सिद्धार्थ ने, ये हमने देखा। ये शहनाज खुद कह चुकी हैं कि उन्होंने बहुत इन्वेस्ट किया उन पर। ये नहीं कह रहे कि हम शहनाज की कामयाबी का श्रेय सिद्धार्थ को दे रहे हैं, शहनाज की वो अपनी मेहनत है, लेकिन होता है ना, आपने देखा है कि हर इंसान के पीछे कोई ना कोई होता है जो उसे मोटिवेट करता है, उसके साथ मेहनत करता है, तो वो इन दोनों ने साथ में की है। अब उनके जाने के बाद शहनाज के बारे में काफ़ी सारी न्यूज़ आने लगी, वो इंडस्ट्री छोड़ देंगी, अभी वो काम नहीं कर पाएंगी, कैसे आगे बढ़ पाएंगी, कैसे क्या कर पाएंगी। लेकिन उन्होंने टाइम लिया, लेकिन उन्होंने मतलब बहुत मजबूती के साथ वापसी की। धीरे धीरे हमने देखा कि वो मजबूत होती जा रही हैं, क्योंकि पहले वो कैमरा फेस नहीं कर पा रही थी, दिख रहा था पैप नहीं होती थी, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने अपने में मजबूती लाई। अब कई लोगों ने नेशनल टेलीविज़न पर भी बोल दिया कि शहनाज को मूव ऑन कर जाना चाहिए, सिद्धार्थ भी यही चाहते होंगे, ठीक है। लेकिन अभी एक सेलिब्रिटी विंदु दारा सिंह, देखिए वो काफ़ी बार बोलते आए हैं सिद्धार्थ के बारे में, ये सभी जानते हैं, उनकी फैमिली के करीबी भी हैं। तो उन्होंने जो कहा है पूरे, मैं वो वर्ड्स आपको बता देती हूँ पूरे इंटरव्यू के। तो उन्होंने बात की है, पहले वो सिद्धार्थ के बारे में बताते हैं कि वो मतलब शहनाज और सिद्धार्थ की पर्सनैलिटी बिल्कुल अलग अलग थी, इसीलिए वो दोनों एक दूसरे से अट्रैक्ट हुए, इतना प्यार हुआ, बिल्कुल रियल लव हो गया था बिग बॉस में, जो पहले बोलते आए हैं कि मुझे वो बहुत पसंद आ रहा था, वो सब चीज़ें उन्होंने पहले बोली। उसके बाद जब उनसे पूछा गया कि आप आज शहनाज को कहाँ देखते हैं, तो उन्होंने कहा कि देखिए बिग बॉस के बाद शहनाज ने अपने आप में बहुत मेहनत की है। उन्होंने कहा कि सिद्धार्थ ने उनके साथ बहुत ज़्यादा मेहनत की है, अगर आज सिद्धार्थ उनके साथ होते तो उन्होंने कहा कि शहनाज और भी ज़्यादा आगे होती। हाँ, इसमें कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि अभी काफ़ी एनर्जी तो शहनाज को खुद को मोटिवेट करने के लिए और ख़ुद को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करनी पड़ती है, ये बात सच है। तो उन्होंने कहा सिद्धार्थ होते तो आज शहनाज और भी ज़्यादा आगे होती। उन्होंने कहा कि शहनाज एक यंग लड़की हैं, हम ये नहीं सोच सकते, ये उम्मीद नहीं कर सकते उनसे कि वो सिद्धार्थ की यादों के साथ चिपकी रहें और एक जगह खड़ी रहें। डेफिनेटली उन्हें लाइफ में आगे बढ़ना पड़ेगा और वो बढ़ रही हैं, वो बढ़ रही हैं, वो मूवीज़ कर रही हैं, वो काम कर रही हैं और सिद्धार्थ की फैमिली भी यही चाहती है कि शहनाज अपने आप को ट्रांसफॉर्म करें, मतलब वो कर चुकी हैं जैसे कि अपने आप पे मेहनत करें, आगे बढ़ें और और ज़्यादा ऊंचाइयों को हासिल करें। तो उन्होंने दो चीज़ क्लियर कर दी कि देखिए, एक तो मूव ऑन करना सिर्फ ये नहीं होता है कि हाँ आप किसी के साथ रिलेशनशिप में ही आओ, आप अपने आप पे मेहनत कर रहे हो, काम कर रहे हो, ये भी आगे बढ़ना है। एक दूसरी बात कि हाँ हमेशा के लिए वो एक जगह चिपकी खड़ी नहीं रह सकती, डेफिनेटली उन्हें मतलब रिलेशनशिप में भी आगे बढ़ना होगा किसी ना किसी के साथ। वो तो दोनों चीज़ें हैं। आप यही मत सोचिए कि मूव ऑन करना वो वाली बात है कि भाई हाँ बस किसी के साथ रिलेशनशिप में ही आना, आगे बढ़ना है। वो मेहनत कर रही हैं अपने करियर में, आगे बढ़ रही हैं, फैमिली भी यही चाहती है, तो वो आगे बढ़ रही हैं, मेहनत कर रही हैं। और डेफिनेटली उन्हें ये कोई नहीं बोल रहा। अब जब उन्होंने फैमिली भी बोल दिया कि आप वहीं खड़े रहना, वहीं चिपके रहना यादों में, जब उनका मन और दिल किसी के लिए खुलेगा, किसी के लिए वो अपने दिल के रास्ते खोलेंगी, डेफिनेटली सब सेलिब्रेट करेंगे और उन्हें मतलब ऐसे कहेंगे ना कि God bless both of them. Okay okay guys, Vindu Dara Singh ने जो कहा मैंने आपको थोड़ा एक्सप्लेन करके भी बता दिया। आप लोगों की क्या राय कमेंट करके बताना और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना लेटेस्ट अपडेट के लिए। Thank you guys.